एक्टर सतीश कौशिक की जो मौत हुई है वो एक natural मौत नहीं थी वो एक murder था ऐसा statement दिया है एक औरत ने जिनका नाम है सान्वी मालू सान्वी मालू ने एक police complaint दी है और एक statement दिया है जिस statement में उन्होंने कहा है कि उनके पती विकास मालू ने सतीश कौशिक की ड्रिंक्स में जहर की गोजय मिना की उनकी जान दी है और इसके पीछे रीजल उन्हों ने ये बताया कि उनके पती विकास मालू ने सतीश कौशिक से 15 करोड रुपे लिये थे और इस बात को लेके उनके बीच में जगड़ा भी हुआ था जब सतीष कौशिक ने विकास से कहा था कि अपने 15 करोड रुपधर वापस देने के लिए तो विकास और उनके बीच में जगड़ा भी हुआ था और उसके बाद विकास ने अपनी वीवी सानवी के सान में ये कहा था कि इसके 15 करोर तो मैं वापस नहीं कर सकता क्यूंकि ये COVID की टाइम पर बिजनस में लॉस हो गए तो सतीष से पीछा छुडवाने का सिर्फ एक ही तरीका है कि उसे रास्ते से हमेशा के लिए हटा दिया जाए तो इसलिए जब सतीष कौशिक विकास के फार्म हाउस में पार्टी कर रहे थे तो बताया गया कि उनके ग्लासस में उनके ड्रिंक्स में कुछ जहेदी गोलिया दालके उनको पिला दी गई और इसके लिए रशियन गल्स अभी सहारा लिया गया रात को बारा बज़े के करीब अचानक सतीष की हाल अब बिगड़ने लगी उन्होंने अपने मैनेजर को कॉल किया और कहा कि मुझे यहां से ले चलो हॉस्पेटल ले चलो और बाइदा टाइम वो गुरुग्राम के हॉस्पेटल में जाते वहां पे उनकी देथ हो गई मौत जो है वो काडिया करे से हुई थी हाट इटाक योजे से हुई थी तो फिर सवाल यह उड़ता है कि सानवी आपने पती के उपर इल्जाम क्यों लगा रही है इसके पीछे एक रिजन यह हो सकता है कि वो शायद अपनी परस्नल दुश्मनी निकाने के लिए इस मौके का यूज कर रही हूँ क्योंकि सानवी ने अपने पती के उपर पहले भी बहुत सारे F.I.R.S किये थे कि उन्हों ने कि विकास ने सानवी का रेट किया था फिर उनके साथ जबदेशी शाली की थी और शाली के बाद भी विकास की पहली बीवी के बेटे ने उनके साथ बत्तम करके रहीगी लेकिन ऐसी और स्टोरिज जाना चाहते हो तो अभी के भी सब्सक्राइब कर